नमस्कार दोस्तों, Bhartikakitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे आलू का नाश्ता। तो नाश्ता बनाने के लिए मैं चार आलू बॉईल करके ले ली हूँ, इनको छील ली हूँ और इनको कद्दूकस कर लेंगे हम। तो देखिए आसानी से कद्दूकस हो जाएगा और हम कद्दूकस कर लिए हैं सब आलू का। अब यहीं पर दो चम्मच चावल के आटा ले लेंगे, एक चम्मच सफ़ेद तिल, आधा चम्मच चिल्ली फ्लेक्स, आधा चम्मच लहसुन के पेस्ट और स्वाद अनुसार नमक। अब हम इनको मिक्स कर लेंगे, बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों ये बहुत बढ़िया बनता है। जैसे घर में कोई गेस्ट आ गया तो हम चाय के साथ बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं। तो देखिए हम मिक्स कर लिए हैं, प्लेट में थोड़ा भी नहीं चिपका है, देखिए कितना बढ़िया हो गया है। अब यहीं पर हम हाथ पर तेल लगा लेंगे और इनको लंबे लंबे बनाएंगे, थोड़ा सा लंबा, फिर साइड से थोड़ा हम दबा देंगे दोनों तरफ से। ऐसे ही हम सब बना लेंगे। तो दोस्तों देखिए ये बन के तैयार हो गया है। अब यहीं पर हम तेल गरम कर लिए हैं, अब इनको फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। जितना कढ़ाई में आ जाए हम उतना डाल देंगे। तो दोस्तों देखिए अभी हमको चलाना नहीं है, ये नीचे से थोड़ा थोड़ा ब्राउन होने लगा है। अब हम इनको चलाएंगे, एक एक पलट देंगे आराम आराम से। हम चला चला के गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है, ये बहुत बढ़िया बना है, कुरकुरा बना है। अब हम इनको निकाल लेंगे, यहीं पर गैस धीमी कर देंगे, एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। ऐसे ही हम सब बना लेंगे। तो दोस्तों देखिए ये बन के तैयार हो गया है आलू का नाश्ता। आप ज़रूर बनाइए घर में। इनको हम मीठी चटनी के साथ, हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। ये बहुत बढ़िया लगता है, बच्चे तो बहुत खुश होकर खाते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद।